तो गाइस, स्वागत है आप सभी का YR Di Rasoi में। जैसा कि आप देख रहे हैं नवरात्रि चल रहे हैं और हर रोज़ मैं नवरात्रि स्पेशल ही रेसिपी लेकर आ रही हूँ। तो आज मैं एक लड्डू की रेसिपी लाई हूँ और ये लड्डू खाने में बहुत ही टेस्टी लगते हैं। अगर आप बेसन के लड्डू पसंद करते हैं तो बेसन के लड्डू से तो ये कहीं ज़्यादा टेस्टी लगते हैं। तो ये जो आज लड्डू मैं बना रही हूँ, ये बना रही हूँ मैं राजगीरा के आटे से लड्डू। तो राजगीरा का आटा आप कंफ्यूज हो रहे होंगे क्या होता है, तो जो हमारा चौलाई होती है ना, चौलाई को ही पीसकर ये राजगीरा का आटा बनाया जाता है। तो इसी के मैं आज लड्डू बना रही हूँ। इन लड्डू को बनाने में कोई ज़्यादा समय भी नहीं लगता है, ये झटपट बनकर तैयार हो जाते हैं। तो इन्हें बनाना बहुत ही आसान भी है। चलिए तो इन्हें बनाना शुरू करते हैं। ये लड्डू बनाने के लिए यहाँ मैंने सबसे पहले एक कटोरी मूंगफली ली है। ये कच्ची मूंगफली है, इनको एक पैन में डालकर लगातार इनको मीडियम फ्लेम पर चलाते हुए हमें भून लेना है। बस लगातार आपको चलाते रहना है जब तक कि ये चटकना शुरू ना हो जाए, तब तक आप इन्हें लगातार भूनेंगे। देख रहे हैं ना, मूंगफली चटकना शुरू हो गई है, तो मूंगफली भुनकर तैयार हो गई है। अब लड्डू में क्या-क्या चाहिए, सबसे पहले मुझे एक कटोरी राजगीरा का आटा, मीठा करने के लिए रवा या चीनी को पीस कर आप ले सकते हैं। और जो मूंगफली भून कर मैंने तैयार करी थी उनका मैंने पाउडर बना लिया है। तो ये पूरा पाउडर नहीं चाहिए, हम इसमें से आधा ही यूज़ करेंगे। सबसे पहले एक पैन कढ़ाई लेंगे और कढ़ाई में सबसे पहले राजगीरा के आटे को डालकर ऐसे ही बिना घी डाले दो मिनट तक भून लेंगे। जब दो मिनट तक हम लगातार इसको भून लेंगे तो इसके बाद अब हम इसमें डालेंगे घी। तो घी मैं यहाँ पर छः चम्मच डाल रही हूँ, मतलब कि टोटल ही मैं छः चम्मच डालूंगी। चार चम्मच मैंने शुरू में डाला था, लेकिन मुझे लगा कि घी थोड़ा कम है तो दो चम्मच मैंने बाद में डाल दिया था। तो इसमें घी बहुत ज़्यादा नहीं लगता है, ये कम घी में ही बनकर तैयार हो जाता है। बस इसको लगातार मीडियम फ्लेम पर चलाते रहना है जिससे कि ये जले ना। अगर आप इसे तेज़ फ्लेम पे या हाई फ्लेम पे चलाएंगे, बनाएंगे तो ये एक साथ जल जाएगा और इसमें ना जले का टेस्ट आएगा और लड्डू भी आपके बिगड़ जाएंगे। तो आपको ध्यान रखना है, फ्लेम मीडियम रखना है और लगातार इसको चलाते रहना है। बस इसको मिनिमम घी डालने के बाद आप तीन से चार मिनट और भूनेंगे। तीन से चार मिनट बाद ये भुनकर तैयार हो जाएगा। अब जो हमने मूंगफली का रोस्ट करके पाउडर बनाया था, तो इसी समय पर मैं इसमें से आधा मतलब कि चार चम्मच, चार बड़े चम्मच मैंने इसमें मूंगफली का क्रश पाउडर ऐड कर दिया है। तो मूंगफली के क्रश पाउडर को भी मिनिमम एक से डेढ़ मिनट तक लगातार भूनेंगे जिससे कि इसमें भी टेस्ट थोड़ा फ्लेवर सा अच्छा आ जाए। बस लगातार इसको चलाते रहना है एक से दो मिनट तक, ये मूंगफली का पाउडर भी इसी के साथ भुन जाएगा। और कोई ज़्यादा ड्राई फ्रूट का प्रयोग हम इसमें नहीं कर रहे हैं, आपको पसंद है तो आप कर सकते हैं, लेकिन ये मूंगफली का पाउडर ही इसमें काफ़ी रहता है। बस इसके बाद ये भुनकर तैयार हो गया है। अब मैं इसे एक थाली में पलट लूँगी। थाली में पलटने के बाद इसको थोड़ी देर ठंडा करना है। जैसे ही ये थोड़ा सा ठंडा हो जाए तो इसमें हम जो रवा है, या मैंने तो यहाँ पर रवा का प्रयोग, आप चीनी का पाउडर या फिर रवा जो भी कुछ ऐड कर रहे हैं तो ये जब तक आधा सा ठंडा ना हो जाए तब तक इसमें बिल्कुल ऐड ना करें। आधा सा ठंडा होने के बाद इसको इस तरीके से मिक्स करें और मिक्स हो जाए। आप जितने बड़े या जितने छोटे लड्डू बनाना चाहते हैं तो ये आपकी मर्ज़ी है। मैं थोड़े छोटे छोटे लड्डू बना रही हूँ। छोटे छोटे लड्डू एक पूरा खाया जाता है, बड़ा लड्डू हो जाए तो एक बार में पूरा नहीं खाया जाता है, तो इसलिए मैं छोटे छोटे लड्डू बना रही हूँ। तो इस तरीके से आप कोई भी मतलब बड़ा साइज़ छोटा साइज़ आप अपनी मर्ज़ी से बना सकते हैं। ये लड्डू बहुत ही टेस्टी बनते हैं। आप एक बार मेरे कहने से इन लड्डू को ज़रूर बनाना इन और कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना कि आपने ये लड्डू बनाए तो बनाए तो कैसे आपके लड्डू बने, आपको अच्छे लगे या नहीं। अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई है तो चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक करें। मिलते हैं नई रेसिपी के साथ। Bye bye, take care.